का दुलार है। चुनाव हारे हैं, संघर्ष नहीं हारे, हमारी पार्टी की सरकार है, हम जनता के लिए संघर्ष कर रहे हैं जो है। अब्राहिम कि इस समय आप प्रदेश का विकास देखिए, चाहे देश का विकास देखिए, जो भी विकास दिख रहा है योगी और मोदी जी के देन है।
ही भावे और पूर्व विधानसभा के प्रत्याशी रहे, कुछ वीडियो वायरल हो गया था।
अरे ये सब हम नहीं जानते हैं, वो सब मिथ।
आ, मेरे साथ मौजूद हैं लोग, इन, इनको प्यार से अज्जू भैया भी कहते हैं। 2022 में भाजपा के प्रत्याशी रहे, फिलहाल चुनाव नहीं जीत पाए, लेकिन जनता का जिस तरीके से इनको लाड और प्यार मिल रहा है, इनके यहाँ आने के बाद ये कोई विधायक नहीं है, ना तो कोई सांसद है, लेकिन इनके यहाँ जनता जिस तरीके से आ रही है और जिस तरीके से गरीबों की बात सुनते हैं और अपने बात सुनने के बाद तुरंत उच्च अधिकारियों से बातचीत करते हैं। इनसे मैं, मैं भी सोचा कि कुछ इनसे बातचीत करूं। अक्सर इनके बारे में मैं सुनता था और इनसे जानने का प्रयास करता हूं। आ, 2022 में आप चुनाव लड़े, चुनाव तो नहीं जीत पाए, लेकिन इतना समाज सेवी आप करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
देखिए, लोगों का स्नेह प्यार है, जनता का दुलार है। चुनाव हारे हैं, संघर्ष नहीं हारे, हमारी पार्टी की सरकार है, हम जनता के लिए संघर्ष कर रहे हैं जो है। अब्राहिम लिंकन अमेरिका का राष्ट्रपति बना था, आपने सुना होगा, पढ़ा होगा जो है, उसने 22 चुनाव हारा, उसके बाद राष्ट्रपति बना। तो हम तो अभी दो चुनाव हारे हैं, कोई ऐसा वो नहीं है, हम जनता के बीच में हैं, जीत और हार तो मतलब जनता के हाथ में है। हमको लगा कि कहीं किसी प्रकार से कोई कोर कसर रह गई होगी जिसके कारण हम नहीं सफल हो पाए, फिर लगे हैं, फिर जनता के बीच में आएंगे जो है, फिर चुनाव जीता जाएगा। लेकिन सरकार का इतना अच्छा फ़ायदा हो रहा है कि जो गरीब है, पीड़ित है, दलित है, असहाय है, सबका काम हो रहा है। इससे बड़ी खुशी और क्या हो सकती है।
आ, कंबल वितरण हो रहा था, उस वितरण में आप थे, आपने जनता को इतना भी कहा कि अगर मैं नए प्रत्याशी बनूं तो आप किसी को भी जाति धर्म मत देखिए, जो कमल से आता है उसको वोट दीजिए।
यह मैं हमेशा कहता हूँ जो है कि इस समय आप प्रदेश का विकास देखिए, चाहे देश का विकास देखिए, जो भी विकास दिख रहा है योगी और मोदी जी के देन है। तो तीसरी बार अगर मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है तो फिर कमल पे वोट देना होगा। चाहे विधवा पेंशन हो, विधवा पेंशन हो, विकलांग हो, इज्जत घर शौचालय हो, उज्ज्वला योजना हो, आज जो भी गांव में दिखाई दे रहा है सब मोदी सरकार की योजनाएं हैं। इसलिए हम लोगों से निवेदन करते हैं, कोई भी प्रत्याशी हो, कैंडिडेट कोई भी हो, लेकिन आप लोग मोदी जी को देखिए, योगी जी को देखिए, कमल को वोट दीजिए। ये तो मैं हर सभा में कहता हूँ।
आ, इस बार 24 की क्या तैयारी चल रही है आपकी पार्टी की?
24 की तैयारी चाहे कोई भी जो गठबंधन कर ले, लेकिन 80 में 80 लोकसभा उत्तर प्रदेश से भाजपा ही जीतेगी।
आपके क्षेत्रीय ही भावे और पूर्व विधानसभा के प्रत्याशी रहे, कुछ वीडियो वायरल हो गया था।
अरे ये सब हम नहीं जानते हैं, वो सब मिथ्या है। तमाम विरोधी लोग लगे रहते हैं और ऐसा कोई नहीं है। वो अच्छे आदमी हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। राजनीति में एक दूसरों को नीचा दिखाने के लिए तमाम साजिशें होती रहती हैं, उसमें किसी प्रकार का कोई सच्चाई नहीं है। मैं सीरियस खारिज कर रहा हूँ।
अक्सर विपक्ष के नेताओं का जब मैं इंटरव्यू लेता हूं तो आरोप लगाते रहते हैं कि ईवीएम में खेल है आपका।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं। ईवीएम खेल होता है तो कांग्रेस की कैसे सरकार बनती हिमाचल प्रदेश में, कांग्रेस की कैसे सरकार बनती कर्नाटक में, तेलंगाना में कैसे कांग्रेस की सरकार बनती। जब ये लोग चुनाव नहीं जीत पाते हैं तो प्रोपोगंडा करते हैं, जनता का ध्यान बहकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जनता जागरूक है, जनता सब जानती है जो है इस समय देश में केवल मोदी मोदी मोदी।
चुनाव समय जब आप लोगों का आता है, जिस तरीके से लोग कहते हैं, सीधा कहते हैं कि हिंदू मुस्लिम का मामला लेके आ जाते हैं।
देखिए, जितना भी विकास कार्य हो रहा है प्रदेश में, उसमें कोई जाति धर्म बिरादरी को देख के किया नहीं जा रहा है। हिंदू से ज़्यादा लाभ मुस्लिमों को मिल रहा है जो है, सबसे ज़्यादा लाभ उनको मिल रहा है। ये तो विपक्षियों के पास कोई मुद्दा नहीं, इसलिए वो अपना बहकाने काम करते हैं हिंदू मुस्लिम की बात जो है, ऐसे इसमें कोई तथ्य नहीं है जो है, ये निराधार है।
जी। तमाम जो अन्य पार्टी के नेता थे आपके पार्टी में आ जाते हैं, जब विपक्ष ये भी आरोप लगाती है अगर आपको साफ सुथरा होना है तो भाजपा में चले जाइए।
विपक्ष के पास आपको बताएं कोई मुद्दा नहीं ना, तो जब किसी के पास कोई मुद्दा नहीं तो अनर्गल बात करते रहते हैं जो है। विपक्ष कहीं चुनाव जीत के दिखा दें, चुनाव तो जीत नहीं पा रहे हैं, इसलिए फ्रस्ट्रेशन में, जब फ्रस्ट्रेशन में तो अनाप शनाप बोल रहे हैं।
जनता बहुत परेशान रहती है आवारा पशुओं से, उसके बारे में क्या कहना चाहते हैं आप?
नहीं, उसके लिए मतलब हर गांव में पशुशाला है, हर गांव में व्यवस्थाएं हैं। अब थोड़ा बहुत तो मतलब उन्नीस बीस हो जाता है जो है, बाकी इसको लोग उछालते हैं, ऐसा तो हमको कहीं नहीं दिखाई दे रहा है कि लोग परेशान हैं, लोग खुश हैं जो है।
22 जनवरी को क्या कार्यक्रम है?
हजारों वर्षों से हम लोग जिसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं जो है, वो सपना 22 जनवरी को साकार होने जा रहा है। जितने भी दुनिया में हिंदू धर्म से जुड़े लोग हैं, सबका सपना था कि भगवान राम जी का मंदिर बने और मंदिर बन के तैयार है। 22 तारीख को मोदी जी के हाथों उसका उद्घाटन होने जा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
धन्यवाद आपका भी।
आ, मेरे साथ ये मौजूद थे लोग, इनको प्यार से क्षेत्र में अज्जू भैया कहते हैं। फिलहाल ये रिपोर्ट देखने के बाद आपको क्या प्रतीत होता है, अपनी राय जरूर दें। ऐसे आप देखते रहे आज़ाद यादव के साथ जनपद जौनपुर। जय हिंद।